नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अपूल मिश्रा मेरे साथ मौझूद है मेरे सयोगी अभिशेक त्यागी हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं जो पहला टेस्ट मैच हुआ है इंडिया और न्यूजिलैंड के बीड जिसमें टीम इंडिया की बहुत बुरी हार हुई है पूरे तस विकर से टीम इंडिया हार गई और पारी की हार होते होते बच गई उस शर्मनाक हार की पांच बड़ी वज़ा क्या रही पांच बड़े कारण क्या रहे हम इस पर बात करने जा रहे हैं हम डीटेल्स में आपको बताएं और अमूमन जब भी न्योजिलैंड के विकेट्स पर कोई टॉस जीता है तो पहले बॉलिंग ही करना पसंद करता है तुकि वहाँ पर सबसे एवरेज जो फर्स इनिग स्कोर है सबसे कम है दुनिया में न्योजिलैंड में पहली इनिग में सबसे कम रन बनते हैं इसलिए न्यूजिलेंड ने वो किया भी, इंडिया को बैटिंग के लिए उतारा, भारतिये बल्लेबाजों ने बहुत जादा निराश किया, सिर्फ अजिंक्या रहाने को छोड़ दे, जिन्नों ने भी बहुत जादा रहनी बनाए, कुछ 40 के आसपास न बनाए थे, उसके अ अगे जैसे इंडिया के साहिए वैसे न्यूजिलेंड के साथ होगा, नियूजिलेंड के बागी के पांश्विकारज़ जल्दी कर जाएघे, लिकिन ऐसा नहीं हो बाया, New Zealand के उचले बल्लेबाजों ने टीम इंडिया इसे बडंलेबाजों ने पुक्छले गेंड और टीम इंडिया पर उन्होंने पहली पारी के आधार पर 183 रनों की बढ़त चढ़ा दी अब टीम इंडिया के बैस्मेनों से उम्मीद थी कि वो इस बढ़त से आगे ले जाकर टीम को मैक्स में वापस लेके आएंगे लेकिन दूसरी इनिंग में भी टीम इंडिया के जो श शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा तो अभिशेख पांच बड़े कारणों की शुरुवात किस्से की जाए क्या पहला बड़ा करा हम तो सबसे पहले आप से भी चाहेंगे कि हम जब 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 बताते रहे उससे पहले आप भी जड़ा बताईए कि आप कौन-कौन सी व कि आप नब जा कुकि जीतने के बाद टीम के पास एक आडवांटेज था लेकिन उसके बावजूत भी जिसतरे की टीम इंडिया के पास बल्ले बाजी थी मुझे लगता है कि कॉलैप्स कर गे टीम इंडिया पूरी तरह से न्यूजिलेंड में उनके गेंदबाजों के सामने जिस तरह से बोल्ट नेक सटीक और साउधी ने जिस तरह से रणनीती के तहट गेंदबाजी करी सभी बल्लेबाजों को वह सफल हुए वह तो आगे के कारण हो गए सबसे पहला कारण हम बानते हैं कि टॉस ने एक तरीके से टीम इंडिया को शुरुआत से ही पीछे ढखें दिया क्योंकि न्यूजिलेंड में क्या होता है आप लोगों को मैं बता दू कि न्यूजिलेंड एक ऐसा देश है जिसका क कि दुनिया पहली पारी का उसते स्कोर सबसे कम биमे आसान भाशा में बता कि ऑगर भारत या ऐस्टेलिया में आप खेड़ रहे होंगे और न्यूजिलेंड में तो न्यूजिलेंड में बनते हैं तो न्यूजिलेंड में फीछ चैना ये माना जाता है है कि महाना बोल बहुत से कम है और दूसरी पारी में सबसे ज्यादा है तो ऐसा होता है कि कई बार तीम पहली पारी में अगर नहीं भी अच्छा खेल पाती है तो उनके पास मौका होता है क्योंकि दूसरी पारी में विकट बहुत आसान हो जाता है और इसलिए और सब तिसकोर वहां 400 के आसपास है द उसके बाद मैच में वापस नहीं आ पाई क्योंकि न्यूजिलेंड को आप जल्दी में आउट सस्ते में आउट नहीं कर पाई और उसके बाद जो सेकंड इनिंग थी वहां पर भी आप नहीं चल पाई तो टॉस ने एक बहुत एहम फैक्टर निवाया इसका मातर ना तो यह हैसा सब से बड़ा कारां सब से पहला पाई हम पो क्योंकि इसने शर्वा नाम एक तेम इन्डिया के लागान को तुसरा बड़ा लो चलिकर मैजेंग ई dicts नेरा नहीं अगर खासकर मैं बात करूं तीन नाम लेना चाहूंगा प्रत्विशो शुमन गिल की जगा उनको मोगा दिया गया जबकि शुमन गिल न्यूजिलेंड में अच्छा कर चुके हैं चांसों से ज्यादा रन शुमन गिल बना चुके हैं लेकिन उसके बाद भी अभ्यास मैक में क फैन्मैक में अच्छा ज़ें लेकिन विराट ने लेक्सिस सब्सक्राइल और ऐकमिल की ट्रें पढू इस रहन बंगा सब्सक्राई सब्सक्णा करने नालते हैं है ऐसां लेक्स साहст बाली में गाघना नहीं को खाती। उनका बयान भी आया, कि हमने एक सथीख रननीतिक तहत विराट को आउट किया है, पहले उनको रनों के लिए तरसा आप जोब वो दबाओ महा जाती है, तो गलार शॉट खेलते हैं, वसे अबसल के सामने ऐसा देखा नहीं गया है, कि विराट को ली इस तरह सा आउट होती है, इन दोनों ही पारियों में विराट कोली के साथ आस अलवा तो मैं तीनों बलेबाज के खासकर बोलना चाहूंगा कि इन तीनों ने बड़ा निराश्क किया है पहली पारी में और दूसरी पारी में लेकिन फिर बात ये आ जाती है कि बाकि के बैस्मेन क्या कर रहे थे पहले निंग में बनाए और अठावन दूसी में लेकिन ये काफी नहीं होता ना तेस्स मैच में आपको अगर स्टार्ट में तो आपको उसको बड़े स्कोर में चाहिए तब ही आप बड़े बैट्समें बनते हैं तेस्स मैच में लेकिन उन्होंने भी निराश किया अजिंके अजिंके रहने निराश किया अगराने का नाम अच्छा लिया जाता उप कप्तान बे टीम लेकिन अगर आप मैंक अगरवाल के करें तो पहली पारी में मैंक अगरवाल एक बिल्कु लुषोट खेल कर आउट हो गया तेस्स के बाद में दूसरी पारी थोड़ा तरिके से जो बल्ले बाजी का फ्लॉप रहना पहली इनिंग में जो बल्ले बाजी फ्लॉप होई वो भी एक हार का बड़ा कारण बन गई अब आते हैं तीसरे बड़े कारण पर चलिए आपकी बालिंग अगर नहीं अच्छी हो पाई तो कम से कम आपकी बैटिंग अच्छ सबी आउट आफ टच नजर आ रहे थे चाहे जस्प्रीद गुम्रा की बात कर ले या फिर मौमद शमी की बात कर ले अश्विर ने भी बहुत ज्यादा कुछ अच्छी बालिंग नहीं की जिसकी वज़ह से हम न्यूजेलैंड पर दबाब नहीं बना पाए और सोचिये न्य न्यूजेलैंड के भी बागी के नीचे की गेंबाज होते हैं एक या दो बैट्समेन होते हैं तो उमीद की जानी चाहिए थी कि वहां पर भी टीम इंडिया अलॉट कर दे कि लेकिन जो उनके नीचे के बैट्समें थे वाट्लिंग ने 14 बना दिये ग्रेंड हो बना दिये जानी ग्यारवे नंबर का बल्लेबाज आपको बना के चला जाता है आप कैसी गेंबाज ही कर रहे हैं बिल्कुल अपर देखिए आप न्यूजेलैंड की पहली पारी में अगर देखें तो साथ विकेट 25 पर गिर चुके थे हां उससे में साओधी जो अच्छी साथ में साथ विकेट 25 पर गिर चुके थे और 348 पर न्यूजेलैंड पहुच चुकी है तो सतर से ज्यादा की जो पार्टनर्शिप जैमिशन और गैंड होम के बीच हुई वहां से मैच टीम इंडिया से चिन गया था ऐसा लग रहा था कि शायद जब 6 विकेट गिर चुके चौथा बड़ा करण हम यह मानते हैं कि बिना प्लैनिंग के जैसे कि एक न्यूजेलैंड की गेंड़ाजों ने प्लैनिंग के साथ टीम इंडिया को बॉलर्स में बिल्कुल नजर नहीं आई आई खास तोर से चलिए ऊपर के बैस्में तो 230 बसात हो गए थे तो आप नीच कर किए थे तुर्फे पांचे पर गेंड़ाजी कर रह्याति कर रहे थे वह veggie tu vintage game आई यूजे पता है कि अगर प्लानिंग नजर बिल्कुल नहीं तो यह भी एक हार का बड़ा करन रहा है और पांचमा बड़ा करन रहा कि आपकी सेकंड इनिंग्स में भी जहां आउस्ट इसकोर दुनिया में सबसे ज़्यादा है नियोजिलेल ने कम से कम 400 क्यासपास बनते हैं अगर इंडिया भी 400 क्यास कर लेती तो नियोजिलेंड पर दबाव बनाया जा सकता था पांचमा बड़ा हार का कारण रहा कि टीम इंडिया सेकंड इनिंग्स में भी टीम इंडिया के जो पल्ले बाद हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा उनका नाम है वो शेर नियोजिलेलेंड के किवियों के आगे की आगे यहमारे कारण थाहिए आपके मताबिक पांच भड़े कारण क्या रहे हमारी रपों दिखने के बहुत पर शुक्री पसंद आई तो नीचे कॉमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ हमारे विडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाए त नामस्कार